हेलो फ्रेंड्स मैं संद्य अगरवाला जब कोई सिंधी ठाके का यालमोटिफ सिखाती हूँ इसमें मैं कोशिश करूँगी कि आपका आडी लाइन, खडी लाइन और कॉर्णर को कॉर्णर को कॉंसेप्ट क्लियर हो जाए तो इसमें मैंने नंबर दिया है 1 से 2, 2 से 3, 3 से 4, 4 से 5, 5 से हम उपर 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 फिर वापस हम 1 में गए, चलिए देखते हैं यह हम 1 से शुड़ करें, अब 2 में हम 3 को नीचे डालके आडी लाइन से यह निकालेंगे, ठीक है यहाँ पर हमारा धागा उपर रहेगा, अब हमारा 3 में धागा कहां तक या रहे है, यह एंड तक थोड़ा सागे से लेके हम इसको तीचे में निकालेंगे तो अब हमें देखना है कि 3 का धागा, यह वाला धागा उपर रहेगा या इस लाइन के नीचे रहेगा तो हम क्या करेंगे, खड़ी लाइन है ये, देखिए ये 3 और 4 क्या है, खड़ी लाइन है, तो यहाँ पर खड़ी लाइन क्या है, 6 और 5, 11 और 12 और 2 और 1 तो 3 के लिए हम 2 का corner देखेंगे क्योंकि 11-12 में भी कोई line नहीं है 605 में भी कोई line नहीं है 2 और 1 में खड़ी line क्या है देखें नीचे गुसिये तो 11 और 12 में क्या आजेगी खड़ी line आईगी तो उपर आईगी फिर 605 में नीचे तो 3 और 4 में हमार अधागा उपर हैगा अब हम यहां से निकालते हैं ठीक है अब हमारी line कैसे होगी यह आड़ी होगी तो यह आड़ी line में आड़ी line में 5 और 4 की आड़ी line के लिए कौनसी आड़ी line सामने दिख रही है 2 और 3 तो 4 के लिए हम 3 का corner देखेंगे कि 4 में धागा हमारे उपर रहेगा की नीचे तो 4 में आड़ी line का धागा कैसा है इससे ऐसी line का देखिए नीचे गुसा है तो हम इसको 4 में उपर रखेंगे और 5 से triangle बनाएंगे यह अब हम 6 में गए 6 में जाने से पहले हम 5 को चेक करेंगे तो 5 में हमारी line कैसी हो रही है खड़ी हो रही है तो यहाँ पर खड़ी line कौन सी है 3 और 4 है तो 5 के लिए हमारा corner कौन सा होता है 4 4 में खड़ी line कैसी है देखिए नीचे गुसा है धागा तो हम इसको धागे को 5 के corner में उपर रख लेंगे और यह जो बीच का corner है उसके लिए हम कौन सा corner देखेंगे 3 वाला 3 में कैसी है धागा उपर है तो हम इसको नीचे गुसाएंगे अब हम 6 में गए 6 में हम गए अब 6 में हमारा धागा उपर हैगा क्योंकि अभी कोई corner हमें यहाँ पर यह 7 का corner बना नहीं है तो हमें कोई corner नहीं दिख रहा है 7 में गए 7 में भी हमारा धागा उपर रहेगा क्योंकि 6 के corner में खड़ी line का लिए 7 और 8 खड़ी line होती है तो 7 का धागा नीचे है 7 में क्या होज़ेगा उपर रहेगा 8 में गए ये, एट में हमारा धागा क्या हो गया, आडी लाइन का हो गया, तो एट में आडी लाइन का देखने के लिए धागा क्या हम कौन सो कॉर्नर देखेंगे, सैवन को, सैवन में आडी लाइन का धागा क्या है, नीचे गुसाए, तो हम ये एट का धागा उपर रखेंगे, और य हमारा धागा 9 में भी कोई corner हमें दिखनी है यहाँ gap है यहाँ बनानी है तो हम 10 में निकालेंगे धागा ऊपर रखेंगे 10 में भी धागा हमारा ऐसे ही जा रह तो ऐसे में यह धागा नीचे है ऑडी-लाइन का तो हम ऊपर रखेंगे 11 में कई 11 में हमारी लाइन कैसी हो रही है नीचे जाएगी 12 तक लेकिन ये दागा कैसे रहेगा उपर या नीचे ये देखिए खड़ी लाइन 10 से 9 के 10 में कॉर्णर में नीचे है तो हमारा दागा उपर रहेगा और 9 में क्या हो जाएगा हमारा दागा क्योंकि 9 में उपर है तो हम नीचे डालेंगे ठीक है अब 12 में हम जाते हैं 12 में हमारा यह से concept हो यह 12 में यहाँ पर ट्रैंगल बना 12 में अब हमारी आडी लाइन हो रही है तो यहाँ पर आडी लाइन कौन सी है 2 और 3 में 12 के लिए यह corner देखेंगे तो यह corner में आडी लाइन का नीचे है तो यह धाका उपर अब 1 में यह 2 का corner देखेंगे तो 2 में हमारा यह आडी लाइन का धाका क्या है उपर है तो हम इसको नीचे करतेंगे यह अच्छा टाका का concept है अगर आपको यह समझ आया हो तो प्लीज ट्राइ कीज़े बनाने का तो बन जाएगा आपसे अब मैं इसको fill करना बताती हूं फिल में भी हमें खडी लाइन और आडी लाइन को ही देखना है देखें यह 1 में यह लाइन कैसे जारी खड़े में तो यह क्या है उपर तो हम क्या कर देंगे नीचे अब 2 में यह यहाँ पर से हम नीचे डालेंगे की उपर क्योंकि यह नीचे घुसा है खडी लाइन का तो हम बाहर से यह निकालेंगे उपर रखते हुए अब फिल यह 1 में क्योंकि यह देखें यह धागा उपर है अब हम यह हमारी ऐसी लाइन हैं, ऐसी लाइन का धागा आए नीचे घुसाए, हैने तो हम इसको धागे को उपर रखेंगे, और accum침 को आज निकालेंगे, अब हम नाइन में गये, यहां से, तो यहां भी हम नीचे घुसाएंगे, यहां हमें धागा उपर दिख रहा है हम सुई नीचे डालेंगे अब हम 9 में गए तो 9 से वोई बाहर से निकालेंगे छोटे स्पेस से अब हमारा यह 1st में नीचे जाएगी सुई और 10 में बाहर से फिर यहां पर हम 1st में नीचे करेंगे यह 1st में यह 1st में नीचे अब यह 4 बाहर की लाइन होगी तो यह 1st में नीचे, 2nd में उपर यह 3rd जो धागा है इसमें नीचे और 4th में उपर यह 1st में नीचे यह ओले में नीचे अब हम इसको ठी AC 6 में हम बाहर से निकालेंगे है अब यह फर्स में हम नीचे डालते हैं तेवन में यह छोटे वाले से बाहर से यह फर्स में नीचे फिर एट में बाहर से फर्स में नीचे सेकंड में उपर है ना फर्स में नीचे सेकंड में उपर यह थर्ड है थर्ड में नीचे सुई करी और फॉर्ट में उपर यह फिर फर्स में नीचे हैं फिर यह बाहर से फिर्फ के अब यह देखिए थर्ड में फिर बाहर से हम आएंगे फूर के बाहर से फस में नीचे ये फस में नीचे सेकंड मूपर थार्ड में नीचे ये मैंने बॉक्स बड़े बनाए है ताकि आपको समचा है इसमें गैप नहीं दिखता नहीं तो फस में नीचे अब यह 12 के बाहर से यह 1 में नीचे, 2 में पर 3 में नीचे और फिर यह 1 के बाहर से और यहां हम शूरू कर रहे हैं, वहां आ रहे हैं आप इसको बना के देखे, बन चाएगा अगर आपको मेरा वीडियो परसंद आथा तो इस लाइक, शेयर नहीं सब्सक्राइब कीजिए, थैंक यू